Doctor Shyam Dutt Dubey, assistant professor geography, Uttar Pradesh Rajarshi Tandon मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज। आज का विषय है मानव भूगोल। मानव भूगोल की एक प्रमुख शाखा है जनसंख्या भूगोल। जनसंख्या भूगोल की जो सबसे प्रमुख जो विषय है वह है जनसंख्या के वितरण एवं घनत्व को प्रभावित करने वाले कारक। आज का टॉपिक मेरा वही है। तो जनसंख्या के वितरण और घनत्व को जो प्रभावित करने वाले कारक हैं वह दो कारक हैं। पहला है प्राकृतिक कारक, दूसरा है मानवीय कारक। वास्तव में धरातल पे जो जनसंख्या है उसका जो वितरण है अर्थात फैलाव, बसाव, वह अलग-अलग स्थानों पे अलग-अलग है। उसी प्रकार जनसंख्या के अनुसार ही वहाँ का घनत्व है। जहाँ पे जनसंख्या अधिक है वहाँ का जनसंख्या घनत्व अधिक है और जहाँ जनसंख्या कम है वहाँ का जनसंख्या घनत्व कम है। तो हमने प्रभावित करने वाले कारक को दो भागों में बांटा है। पहला है प्राकृतिक कारक और दूसरा है मानवीय कारक। प्राकृतिक कारक में वे कारक आते हैं जो सीधे-सीधे प्रकृति जनसंख्या बसाव को प्रभावित करती है। तो प्राकृतिक कारक में पांच प्रमुख बिंदु हैं जो जनसंख्या को प्रभावित करती है। उसमें नंबर एक है जलवायु, नंबर दो पे है धरातल का स्वरूप, नंबर तीन है जलापूर्ति, नंबर चार है प्राकृतिक वनस्पति। और नंबर पाँच है खनिज संसाधन।
तो हम पहले नंबर एक बताते हैं जलवायु। जलवायु जनसंख्या के वितरण और घनत्व को सबसे अधिक प्रभावित करती है, क्योंकि जलवायु ऐसी चीज है कि जो मनुष्य के बसाव को अर्थात जनसंख्या के बसाव के लिए आवश्यक होती है। जब हम जानते हैं कि जलवायु का जो सबसे प्रमुख बिंदु है वह है तापमान, दूसरा है वर्षा, तीसरी है आर्द्रता, चौथी है पवन प्रवाह। इस प्रकार से जहाँ का तापमान अधिक होगा वहाँ पे जनसंख्या बसाव नहीं होगा, जहाँ का तापमान कम होगा, शून्य डिग्री से कम होगा, वहाँ जनसंख्या बसाव नहीं रहेगी। जैसे उदाहरण के रूप में आप देखेंगे कि जो विश्व के जो पर्वतीय क्षेत्र हैं, हिमालय, रॉकी, एंडीज, आल्प्स, इन सब पर्वतों के ऊपर, इन सब पर्वतों के आसपास जनसंख्या का जो बसाव है वह सबसे कम होता है, अर्थात एक व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से भी कम रहता है। उसी प्रकार जहाँ पे सर्वाधिक तापमान है, अर्थात भूमध्य रेखा के आसपास, वहाँ पे भी जनसंख्या बसाव नहीं मिलता, क्योंकि वहाँ के रहने योग्य तापमान नहीं होता है। आर्द्रता अधिक होती है तो शरीर में विभिन्न प्रकार के रोग और लिसलिसापन के कारण वहाँ जनसंख्या बसाव नहीं होता है। भूमध्य रेखा के आसपास सर्वाधिक बसाव जो है वह भूमध्य रेखा से जैसे जैसे उच्च अक्षांश तरफ बढ़ते हैं, खास करके 10 डिग्री अक्षांश से लेकर के 30 डिग्री अक्षांशों के बीच ही सर्वाधिक जनसंख्या का बसाव पाया जाता है और वहीं पे सर्वाधिक जनसंख्या का घनत्व भी पाया जाता है। उसी प्रकार से जहाँ पे रेगिस्तान है, रेगिस्तान में भी जनसंख्या का बसाव नहीं पाया जाता है। इस प्रकार से जलवायु जनसंख्या को प्रभावित करने वाला सबसे प्रमुख प्राकृतिक कारक है। नंबर दो पे आता है धरातल का स्वरूप। धरातल का स्वरूप भी जनसंख्या के वितरण और घनत्व को प्रभावित करता है। इसको जब आप देखेंगे तो धरातल का मुख्यतः जो चार स्वरूप होता है, पर्वत, पठार, मैदान और रेगिस्तान, ये सभी जनसंख्या के बसाव को प्रभावित करते हैं। पर्वतों पे जनसंख्या नहीं रहती क्योंकि वहाँ पे रहने योग्य सुविधा नहीं होती, वहाँ पे पीने के लिए पानी नहीं होता, वहाँ पे सुचारू रूप से साधन नहीं होते, परिवहन के साधनों का अभाव होता है, कृषि योग्य भूमि का अभाव होता है। तो जहाँ पे कृषि योग्य भूमि नहीं रहेगी, अर्थात भोजन नहीं होगा, मकान बनाने के लिए संसाधन नहीं होंगे, और जहाँ रहने के लिए सुविधा नहीं होगी वहाँ पे मनुष्य क्यों जाएगा? तो इस नाते पर्वतों के ऊपर मनुष्यों का बसाव नहीं होता, अर्थात वहाँ जनसंख्या नहीं बसती। उसी प्रकार पठारों का है। भारत के सहित जो विश्व भर के जो पठार हैं, चाहे ऑस्ट्रेलिया का पठार हो या आ, भारत का दक्कन का पठार हो, अर्जेंटीना का पठार है, पामीर का पठार चीन का है, इन सभी पठारों पे आप देखेंगे कि जनसंख्या का बसाव वहाँ दो व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से भी कम है। वहाँ का घनत्व इतना कम है क्योंकि पठारों पे भी उपजाऊ भूमि नहीं मिलती, पठारों पे भी वनस्पतियों का अभाव है, पठारों पे भी जलापूर्ति के साधन नहीं है। अर्थात ऐसे क्षेत्र जहाँ पे रोटी, कपड़ा और मकान, जहाँ पे जीने के साधन होंगे, वहीं पे मानव का बसाव होगा। प्राकृतिक कारक का जो तीसरा कारक है वो जलापूर्ति। प्राचीन काल से जो जनसंख्या रही है वह नदियों के किनारे, सागरों के किनारे, झीलों के किनारे, तालाबों के किनारे बसती आ रही है, क्योंकि मनुष्य की जो प्राथमिक आवश्यकता है वह जल है। भोजन से पहले जल की आवश्यकता पड़ती है। इसलिए मनुष्य जब भी बसने का प्रयास किया है, आज से करोड़ों वर्ष पहले से लेकर के आज का मानव, वह जल के किनारे ही बसता है। इस नाते जहां पे जलापूर्ति के साधन रहते हैं वहीं पे मानव का बसाव सर्वाधिक रहता है। विश्व भर के जितने भी महानगर हैं जहां पे सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व है, अर्थात विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या वाले जो शहर हैं वो ज़्यादातर नदियों के किनारे हैं। चाहे अमेरिका का न्यूयॉर्क शहर हो, वाशिंगटन डीसी हो, या भारत के गंगा यमुना के किनारे हो, सिंधु के किनारे हो, या चीन के जो बड़े शंघाई है, वांगहो और इन सब रेड नदियों के किनारे हैं। जितने भी बड़े बड़े जनसंख्या घनत्व वाले शहर हैं वो नदियों के किनारे बसे हैं। उसी प्रकार जो जनसंख्या का सर्वाधिक बसाव है वह तटीय क्षेत्रों के किनारे है, सागरों के किनारे है, क्योंकि वहाँ जलापूर्ति के साधन हैं। उनको पीने के लिए भी मिल जाता है, परिवहन के लिए भी मिल जाता है और अपने उद्योगों के लिए भी। आजकल आधुनिक युग चल रहा है तो आधुनिक युग में प्रत्येक उद्योग को जल का बहुत आवश्यकता होती है। तो जल की आवश्यकता पूर्ति के लिए आजकल उद्योग भी नदियों के किनारे लगते हैं, तालाबों के किनारे, झीलों के किनारे, सागरों के किनारे लगते हैं। तो इस नाते जलापूर्ति जो प्राकृतिक कारक है वो तीसरा कारक है, वो प्रमुख कारक है। इसके कारण ही जनसंख्या का जो वितरण है और घनत्व है वो प्रभावित होता है। तो विश्व भर के जितने भी बड़े बड़े शहर हैं वो नदियों, सागरों, तालाबों के किनारे बसे हुए हैं।
और जहाँ पे जलापूर्ति नहीं है वहाँ पे नहीं है। जैसे रेगिस्तान, वहाँ पे शून्य जनसंख्या का घनत्व पाया जाता है क्योंकि रेगिस्तान में जल नहीं है। तो जहाँ पे जल नहीं है वहाँ पे कल नहीं है, अर्थात जहाँ जल है वहीं कल है, और जहाँ कल है वहीं मानव है, वहीं जनसंख्या का बसाव होता है। जो चौथा प्रमुख कारक है वह है प्राकृतिक वनस्पति। हम सभी लोग जानते हैं कि प्राचीन काल से ही जो मानव का प्रमुख आहार रहा है वो प्राकृतिक वनस्पति रहा है। क्योंकि प्रारंभिक मानव भोजन पकाना नहीं जानता था, प्रारंभिक मानव खेती करना नहीं जानता था। तो जब प्रारंभिक मानव खेती नहीं करेगा, खेती नहीं करेगा, अन्न नहीं पैदा होगा, भोजन नहीं होगा, तो कहाँ से अपने पेट को भरेगा? तो है प्राकृतिक वनस्पति। प्राकृतिक वन, वनस्पति जहाँ जहाँ थी जनसंख्या का बसाव वहीं पे था, क्योंकि वनस्पतियां ही प्रारंभ में पेट भरने का साधन था। वनस्पतियों के फल, फूल, पत्ती के माध्यम से जनसंख्या अपना भरण पोषण करती थी। इस नाते जनसंख्या के वितरण और घनत्व को प्रभावित करने में प्राकृतिक वनस्पतियों का विशेष योगदान है। आप देखेंगे आज भी आधुनिक युग में भी प्राकृतिक वनस्पति जहाँ पे जंगल हैं, जहाँ पे फलदार वृक्ष हैं, वहीं पे आज भी जनसंख्या का बसाव है। फिर मैं एक उदाहरण देता हूँ कि देख, वनस्पतियाँ रेगिस्तान में नहीं पाई जाती, अच्छी वनस्पतियाँ, फलदार वनस्पतियाँ पर्वतों पे नहीं पाए जाते, इसलिए रेगिस्तान में पर्वतों पे भी आज भी जनसंख्या का बसाव नहीं है। अपने यहाँ जो बड़े-बड़े शीत मरुस्थल हैं, जिसको हम अंटार्कटिका महाद्वीप कहते हैं, ग्रीनलैंड कहते हैं, इन शीत लैंडों पे न कोई प्राकृतिक वनस्पति है, न जलापूर्ति के साधन है, इसलिए वहाँ पे जनसंख्या का घनत्व शून्य पाया जाता है। जो प्रमुख पांचवा कारक है वह है खनिज संसाधन। ये भी प्राकृतिक कारक है। खनिज संसाधन प्राकृतिक कारक है। आज जहाँ भी खनिज संसाधन मिलता है वहाँ पे मानव का बसाव सबसे अधिक होता है, क्योंकि प्रकृति ने मनुष्य को जीने के लिए भरपूर मात्रा में धरातल के नीचे और धरातल के ऊपर खनिज संसाधन दिए हुए। आज आधुनिक युग में लोहा, कोयला, सोना, चांदी, बॉक्साइट, टीन, इस प्रकार के जहां भी खनिज संसाधन पाए जाते हैं वहां पे जनसंख्या बसने के लिए चली जाती है और इन्हीं स्थानों पे उद्योग धंधे भी लग रहे हैं। प्राचीन काल से मानव अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए, आयात निर्यात के लिए, व्यापार के लिए इन्हीं खनिज संसाधनों पे निर्भर रहा है। इसलिए जहाँ पे खनिज संसाधन है, विश्व के किसी भी कोने में आप जाएंगे, अमेरिका में, जापान में, सिंगापुर में, भारत में, जर्मनी में, फ्रांस में, जहाँ पे भी खनिज संसाधन है वहाँ पे सर्वाधिक जनसंख्या रहती है। जहाँ पे खनिज संसाधन नहीं है वहाँ पे जनसंख्या शून्य है। इसलिए जनसंख्या का बहुत महत्व है खनिज संसाधनों के ऊपर। जहाँ पे खनिज संसाधन है वहाँ पे सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व पाया जाएगा। अब हमारा जो दूसरा प्रमुख है वो है मानवीय कारक। मानवीय कारक भी जनसंख्या को प्रभावित करने में विशेष योगदान रखता है, क्योंकि मानवीय कारक जनसंख्या के वितरण एवं घनत्व को प्रभावित करने वाले कारक में जो दूसरा प्रमुख कारक है वह है मानवीय कारक। मानव अपने क्रियाकलाप से भी जनसंख्या का वितरण प्रभावित करता है, क्योंकि मनुष्य की अपनी आवश्यकताएं हैं, उन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए वह एक दूसरे के नज़दीक जाता है। यदि आवश्यकता की पूर्ति नहीं कर पाता तो दूर चला जाता है। उसमें जो सबसे प्रमुख कारण है वह है उद्योग धंधे। उद्योग धंधे जनसंख्या के वितरण एवं घनत्व को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक में उद्योग धंधे। आधुनिक युग में उद्योग धंधों की बहुत आवश्यकता है, क्योंकि जैसे जैसे विश्व भर में जनसंख्या बढ़ी है वैसे वैसे रोजगार की आवश्यकता बढ़ी है। जब रोजगार की आवश्यकता बढ़ी है तो उद्योग धंधों की भी महत्व बढ़े हैं। उद्योग धंधे जहाँ जहाँ हैं, रोजगार के अवसर पाने के लिए मनुष्य वहाँ वहाँ गया है, और जहाँ मनुष्य गया है वहाँ पे जनसंख्या का बसाव बढ़ता ही गया है। अपने भारत के अंदर, उत्तर प्रदेश के अंदर एक जिला है सोनभद्र। वह भारत के जो दक्कन का पठार है, अर्थात भारत का जो दक्षिण का पठार है, उसके अंतर्गत यह जिला आता है सोनभद्र। तो पठारी होने के कारण यहाँ पे जनसंख्या निवास नहीं करती थी, लेकिन जब वहाँ पे बॉक्साइड खनिज पदार्थ मिला और बॉक्साइड के उत्पादन के लिए वहाँ पे भारत की जो प्रसिद्ध उद्योग है हिंडाल्को, उसने अपना पहला उद्योग लगाया और हिंडाल्को उसी बॉक्साइड से आज एल्युमिनियम के छोटे से लेके बड़े संयंत्र बना रहा है। और उस बॉक्साइड की फैक्ट्री से, एल्युमिनियम की फैक्ट्री से, हिंडाल्को की फैक्ट्री से आज पूरा रेणुकूट जैसा एक पंद्रह लाख आबादी वाला शहर बस गया है। तो जहां पे उद्योग धंधे होंगे, मनुष्य उधर ही पलायन करेगा, वहां के लिए वो प्रवास करेगा, अपने गांव से रोजगार के लिए वह प्रवास करेगा। आज हम देख रहे हैं कि गांव की जनसंख्या और गांव का जनसंख्या घनत्व दोनों घट रहा है। क्यों? क्योंकि पहले उद्योग धंधे नहीं थे तो मानव खेती पर निर्भर था। कृषि प्रधान देश होने के कारण ये पूरी पृथ्वी पहले कृषि प्रधान थी, सब लोग खेती पर निर्भर थे। लेकिन समय बदलता गया। सन 1860 ईस्वी में पुनर्जागरण काल में औद्योगिकरण की स्थापना हुई। 1860 से आगे जैसे जैसे आप देखेंगे नगरीकरण बढ़ता गया, औद्योगिकरण बढ़ता गया, लोग शहरों की तरफ चलने लगे और आज विश्व भर में जहां जहां भी उद्योग हैं वहां बड़े बड़े नगर स्थापित हो गए। इसका सबसे अच्छा और सबसे महत्वपूर्ण उदाहरण जापान है। जापान का जो टोक्यो शहर है वहां पे खेती नहीं है, लेकिन वहां पे उद्योग है। उद्योग होने के कारण आज जापान की सर्वाधिक जो जनसंख्या है, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व है, वह टोक्यो में मिलता है और विश्व का सबसे बड़ा शहर बना हुआ है। वहाँ कृषि योग्य भूमि नहीं है, लेकिन इसी उद्योग धंधे के आधार पे आज जापान विश्व का सबसे बड़ा जनसंख्या वाला शहर है और सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला, जनसंख्या घनत्व वाला शहर है। दूसरा जो अपना सबसे प्रमुख कारण है वह है परिवहन के साधन। परिवहन के साधन हम सभी लोग जानते हैं कि मानव की जो सर्वप्रमुख आवश्यकता है वह है परिवहन। एक जगह से दूसरे जगह जाने की सुविधा, उसको कहते हैं परिवहन। जब हमको एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाने का अवसर मिल जाता है तो हम वहां से प्रवास कर जाते हैं, पलायन कर जाते हैं। इसीलिए गांव से शहर की ओर लोग जा रहे हैं। एक समय आया था जब समुद्र तटों के किनारे लोग बसना शुरू कर दिए थे। इसके पहले क्या था, लोग समुद्र के किनारे भी नहीं जाते थे क्योंकि परिवहन के साधन नहीं थे, लोग धरातल के बीच में बसे हुए थे। लेकिन समय आया, परिवहन के साधन बढ़ते गए और लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पे प्रवास करते गए।
भू धरातल के मध्य से लोग समुद्र के किनारे जाने लगे, धरातल के मध्य से एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाने लगे। आज विश्व भर के जितने बंदरगाह हैं वहाँ पे बड़े-बड़े शहर बन गए हैं। भारत में ही मुंबई, भारत में ही विशाखापट्टनम, भारत में ही गोवा, कई ऐसे महानगर हैं जो समुद्र के किनारे बसे हुए हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे दोनों प्रकार के यातायात है। परिवहन के जो साधन है वो एक तो जलीय परिवहन है, अर्थात सागर में चलने वाले पानी के जहाज हैं जो एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाते हैं, और धरातल पे चलने वाले जैसे सड़क परिवहन है तो बस है, वह भी एक स्थान से दूसरे बंदरगाह को हवाई अड्डे से जोड़ दिया। हवाई जहाज भी आजकल बंदरगाह के पास बनते हैं। उसी प्रकार रेल परिवहन है, रेल परिवहन भी बंदरगाह से जुड़ गया है। तो परिवहन के साधन होने से लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाने लगे। ग्रामीण जनसंख्या भी अपने रोजगार के लिए अपने गांव से सड़क परिवहन से, रेल परिवहन से, वायु परिवहन से और जलीय परिवहन से एक स्थान पे दूसरे स्थान पे जाता है। ग्राम से शहर में जाता है, शहर से बड़े शहर में जाता है, एक देश से दूसरे देश में जाता है, एक देश से एक देश में प्रवास करता है। इस प्रकार से परिवहन के साधन उपलब्ध होने से हमारा जो जनसंख्या का वितरण और घनत्व है सबसे ज़्यादा प्रभावित हो रहा है। तीसरा जो प्रमुख कारण है वो राजनीतिक कारण है। हमारा जो जनसंख्या और घनत्व है जो प्रभावित हो रहा है वो राजनीतिक कारण है। राजनीतिक कारक, राजनीतिक कारक इस नाते है कि विश्व भर में लगभग 200 देश हैं। सभी देशों की जो जनसंख्या नीति है वो अलग-अलग है। भारत की जनसंख्या नीति एकदम उदार है, हमारी जो सीमा रेखा है एकदम खुली हुई है, यहाँ पे कोई विशेष रोक टोक नहीं है। इस नाते भारत के अंदर कई देशों की करोड़ों की जनसंख्या निवास करती है। पश्चिम में पाकिस्तान से, पूरब में बांग्लादेश से, नेपाल से, भूटान से, सभी देशों की जनसंख्या हमारे भारत के अंदर प्रवेश करके निवास कर रही है, शरणार्थी के रूप में आकर के यहाँ बसी हुई है। ऐसी करोड़ों की संख्या है जो भारत के अंदर आकर के इस वितरण और घनत्व को प्रभावित कर रही है। अभी जौनपुर जिला है, सन 2005 में 20 ईरानी नागरिक पाए गए थे। तो इतनी उदार नीति है कि किसी भी देश के लोग आकर के भारत में बस सकते हैं।
एक तरफ ऑस्ट्रेलिया देश है। जब हम भारत की तुलना ऑस्ट्रेलिया से करते हैं तो समझ में आता है कि भारत का जो जनसंख्या घनत्व है वो साढ़े चार सौ के पार है और ऑस्ट्रेलिया का जो जनसंख्या घनत्व है वो तीन व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। क्यों? क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की जो राष्ट्रीय नीति है वह कहती है कि ऑस्ट्रेलिया का नागरिक केवल गोरा होगा। वहाँ की गोरी नीति है, गोरी नीति, वहाँ पे गोरे लोग ही वहाँ के नागरिक हो सकते हैं, दूसरे देश के लोग नागरिक नहीं हो सकते। इस नाते वहाँ पे जो भी जाता है छात्र के रूप में, नौकरी के रूप में, कुछ वर्षों तक रहता है, पाँच साल दस साल, जब तक उसका वीजा रहता है, फिर वापस वो अपने देश को आता है। ऑस्ट्रेलिया में नहीं बस सकता। इस नाते वहाँ का जो जनसंख्या का घनत्व है आज भी तीन व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। और भारत अपनी उदार नीति के कारण, अपनी राजनीतिक उदार नीति के कारण आज यहाँ पे करोड़ों बाहरी लोग रहते हैं, भारत की जनसंख्या के अतिरिक्त लोग रहते हैं। इस नाते भारत में जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक है। जो चौथा प्रमुख कारण है वो है सामाजिक कारक। सामाजिक कारक जनसंख्या के वितरण एवं घनत्व को प्रभावित करने वाले मानवीय कारक में जो चौथा प्रमुख कारक है वो है सामाजिक कारक। विश्व भर में सभी देशों में जो जनसंख्या का वितरण और घनत्व है एक समान नहीं है। विश्व भर में दो सौ देश हैं, सभी देशों का जनसंख्या घनत्व एक समान नहीं है। क्यों? क्योंकि वहां के सामाजिक रीति रिवाज, परंपराएं, संस्कृतियां अलग-अलग हैं। इस नाते वहां पे जनसंख्या का वितरण और घनत्व अलग-अलग है। भारत के अंदर कुछ संप्रदाय ऐसे हैं कि वह ज़्यादा बच्चा पैदा करने पे विश्वास करते हैं, वे ज़्यादा विवाह के ऊपर विश्वास करते हैं। इस नाते उन क्षेत्रों में जहाँ पे उस संप्रदाय के लोग रहते हैं वहाँ पे जनसंख्या अधिक है, और जहाँ पे दूसरे संस्कृति के लोग हैं, सभ्यता के लोग हैं, जहाँ पे ये मानते हैं कि जो प्रकृति की चीज़ है, प्राकृतिक चीज़ें हैं, उसको सबसे कम मात्रा में उपयोग करें, इस नाते कम जनसंख्या पैदा करें, तो वहाँ पे जनसंख्या कम है। यूरोप के जो देश हैं, चाहे स्विट्जरलैंड हो, ऑस्ट्रिया हो, जर्मनी हो, इन सब देशों में आप देखेंगे, इंग्लैंड भी देख लीजिए, सौ से अधिक देशों में राज्य किया, लेकिन आज भी उसका जनसंख्या जो घनत्व है वो सबसे कम है। तो जो सामाजिक कारक है वह जनसंख्या को प्रभावित करती है। हमारे यहाँ अभी चीन पड़ोसी देश है। सन उन्नीस सौ अठारह के पहले, प्रथम युद्ध के पहले वहाँ के जो चीन के निवासी थे वो अपने पूर्वजों की कब्रों के पास ही रहते थे, कहते थे हम इनको छोड़ के नहीं जाएंगे।
लेकिन जब सन 1918 में प्रथम विश्व युद्ध हुआ, अधिक से अधिक लोग मारे गए, कब्रों की संख्या बढ़ गई, तब लोगों ने प्रवास करना शुरू किया। परिणाम क्या है? आज विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश चीन है। इसको हम अपनी भाषा में होम सिकनेस भी कहते हैं। होम सिकनेस के कारण व्यक्ति प्रवास नहीं कर पाता, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा नहीं पाता, अपनी मोह माया को छोड़ नहीं पाता है। ऐसे ही भारत में है। भारत में भी आप कई प्रदेश को देखेंगे कि वह होम सिकने सिकनेस के कारण जो है प्रवास नहीं कर पाते। उत्तर प्रदेश को आप देख लीजिए, बिहार को देख लीजिए, ये लोग घर छोड़ के कहीं जाना नहीं चाहते। इस नाते उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश भारत का सर्वाधिक जनसंख्या वाला प्रदेश है। बिहार सर्वाधिक जनसंख्या वाला, पश्चिम बंगाल सर्वाधिक जनसंख्या वाला प्रदेश। क्यों? क्योंकि ये एक स्थान से दूसरे स्थान पे जा नहीं पाते। होम सिकनेस है, सामाजिक कारण है इनका। ये एक दूसरे से लगाव में, संबंध में रहते हैं। हमारे पृथ्वी पे, हमारे धरातल पे कुछ ऐसे संप्रदाय हैं, कुछ लोग धर्म कहेंगे, कुछ ऐसे संप्रदाय हैं जो विवाह विवाह को परिवार में ही करना चाहते हैं। वो परिवार से बाहर नहीं जाते, वो ज़्यादा दूर विवाह के लिए नहीं जाते। ऐसे लोगों के कारण भी जनसंख्या बहुत अधिक बढ़ रही है। ऐसे लोगों के कारण जनसंख्या घनत्व और वितरण प्रभावित हो रहा है। खास करके पाकिस्तान और बांग्लादेश दोनों नए देश बस बने हुए हैं। एक उन्नीस सौ सैंतालीस में बना, एक उन्नीस सौ इकहत्तर में बना, लेकिन विश्व के जनसंख्या वाले देशों में इनका चौथा और पांचवा नाम है। इंडोनेशिया सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश है। तो इस प्रकार से जहां पे निवासी लोग रहेंगे वहां पे जनसंख्या अधिक बढ़ेगी। और अंतिम है आर्थिक कारक, पांचवा है आर्थिक कारक। जनसंख्या के वितरण और घनत्व को प्रभावित करने वाले कारक में जो मानवीय कारक है उसमें आर्थिक कारक है। आर्थिक कारक में जनसंख्या कैसे प्रभावित होती है? आज आर्थिक युग है, हर व्यक्ति को धन चाहिए, पैसा चाहिए, और उसी धन और पैसे से ही वह सब कुछ करेगा, परिवार पालन से लेकर के समाज पालन तक। तो जहां जहां उसको अर्थ दिखाई पड़ेगा वहां वहां वो जाएगा, वो व्यक्तिगत जाएगा, परिवार के साथ जाएगा और समाज को लेके जाएगा। व्यक्तिगत इस नाते जाता है कि उसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर नौकरी के लिए जाना पड़ता है। वो नौकरी करेगा तब जो है परिवार का पेट भरेगा। तो अपना बाद में परिवार उठा ले जाता है उस क्षेत्र में जहाँ पे रोजगार के अवसर होते हैं, जहाँ पे अर्थ की व्यवस्था होती है, पूरा परिवार उठा ले जाता है, बाद में पूरा कुनबा उठा ले जाता है। तो ऐसे स्थानों पे जनसंख्या बढ़ने लगती है, ऐसे स्थानों पे जनसंख्या घनत्व भी बढ़ने लगता है। आज जब हम गांव के जंगलों में, ऊसर बंजरों में देखते हैं कि एक छोटी छोटी जनजातियां हैं, गांव की भाषा में नट बहचरिया कहते हैं, वे झुंड के झुंड आजकल यात्रा कर रहे हैं। जहां भी जाते हैं सैकड़ों दो सौ की संख्या में जाते हैं। उस गांव की जो जनसंख्या घनत्व है एकाएक जो है दो गुना हो जाती है। तो ये जो आर्थिक कारक है, रोजगार के चक्कर में लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रवास कर रहे हैं। तो ये जो अपने विषय हैं जनसंख्या भूगोल के, जनसंख्या के वितरण एवं घनत्व को प्रभावित करने वाले कारक में, उसको मैंने बताया। पहला प्रमुख कारक था प्राकृतिक कारक, दूसरा था मानवीय कारक। आज का विषय बस यहीं समाप्त हो रहा है।